जय बाबा अमरनाथ की। नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, यह है जम्मू तवी रेलवे स्टेशन। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जम्मू से अमरनाथ कैसे पहुंचें, वो भी दोस्तों मात्र पाँच सौ साठ रुपये के खर्चे में। जम्मू से अमरनाथ यात्रा तक की पूरी ए टू जेड जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। जो भाई लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता रहता हूं। तो आइए अब वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं दोस्तों, यह है जम्मू का बस स्टैंड। यह bus stand Jammu Tawi railway station से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पर है। आप पैदल तीस से चालीस मिनट में बहुत ही आसानी से पहुंच जाएंगे। अब यहां से आप बनिहाल के लिए बस या टैक्सी ले लीजिए, जिनमें शेयरिंग में पाँच सौ रुपये किराया होता है पर व्यक्ति। हर एक एक घंटे पर आपको यहाँ से बनिहाल के लिए टैक्सी बसें मिल जाएंगी। मैं बस में बैठ गया हूँ दोस्तों। इस बस में दोस्तों मेरा चार सौ रुपये किराया लगा है। वैसे तो दोस्तों जम्मू से बनिहाल तक का चार सौ रुपये पर व्यक्ति किराया है। सीजन के समय यहाँ पर बस वाले किराया बढ़ा देते हैं, पाँच सौ रुपये कर देते हैं। अगर आप बस वाले से थोड़ा बार्गेनिंग करेंगे तो बस वाला चार सौ रुपये में मान जाएगा। जम्मू से बनिहाल की दूरी लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर होगी। जम्मू से बनिहाल पहुंचने में आपको कम से कम चार घंटे का समय लगेगा। अभी सुबह के आठ बज रहे हैं। सामने आप देख रहे हैं, यह है बनिहाल रेलवे स्टेशन। आपको बस वाला ठीक बनिहाल रेलवे स्टेशन के सामने ही उतारेगा। जम्मू से हमारी बस सुबह आठ बजे निकली थी और अभी टाइम हो रहा है बारह बजकर चालीस मिनट हो रहा है। लगभग चार घंटा चालीस मिनट का समय हमें लगा है जम्मू से बनिहाल पहुंचने में। अब यहाँ से आप टिकट कटा लीजिए अनंतनाग रेलवे स्टेशन तक का, जो आपका लगेगा दस रुपये का। यहाँ पर चलने वाली ट्रेनों में पूरा डब्बा जनरल क्लास का होता है, आप किसी भी डब्बे में जाके बैठ जाइए। सुबह सात बजे से लेकर शाम के छः बजे तक यहाँ पर हर एक एक घंटे पर ट्रेन अनंतनाग के लिए चलती रहती हैं। प्लेटफॉर्म नंबर दो से आपको ट्रेन मिलेगी अनंतनाग के लिए। बनिहाल से अनंतनाग की दूरी लगभग चालीस किलोमीटर होगी। आपको ट्रेन आधे घंटे में अनंतनाग पहुंचा देगी। एक बजकर पच्चीस मिनट पर हमारी ट्रेन बनिहाल से निकली थी और अभी टाइम हो रहा है दो बजकर दो मिनट हो रहे हैं। लगभग सैंतीस मिनट में इस ट्रेन ने हमें बनिहाल से अनंतनाग पहुंचाया है। अब हम रेलवे स्टेशन से बाहर निकलेंगे। अनंतनाग रेलवे स्टेशन के बाहर से आपको शेयरिंग में टैक्सी कैब मिल जाएंगी पहलगाम तक के लिए, जिनमें शेयरिंग में दोस्तों डेढ़ सौ रुपये किराया लगता है। कैब वाले टैक्सी वाले आपको बढ़ चढ़ कर किराया बताएंगे, ढाई सौ रुपये, तीन सौ रुपये, लेकिन आप बार्गेनिंग करेंगे तो ये डेढ़ सौ में मान जाते हैं, क्योंकि दोस्तों मैं डेढ़ सौ रुपये में गया था पहलगाम। यहाँ से अनंतनाग से पहलगाम की दूरी लगभग पैंतालीस किलोमीटर होगी। आपको कैब वाला एक से डेढ़ घंटे में बहुत ही आसानी से पहुँचा देगा। हम पहलगाम पहुँच चुके हैं।
अभी मेरी घड़ी में साढ़े तीन बज रहे हैं। लगभग डेढ़ घंटे में अनंतनाग से पहलगाम हमें टैक्सी वाले ने पहुंचा दिया है। दोस्तों, आज रात हम पहलगाम में ही रुकेंगे और अगली सुबह Amarnathbaba के दर्शन के लिए जाएंगे। Amarnath यात्रा के दौरान यहाँ पर यात्रियों के लिए अच्छी खासी व्यवस्था की जाती है ठहरने के लिए और खाने पीने के लिए। यात्रियों के ठहरने के लिए यहाँ पर इस तरह के टेंट लगाए जाते हैं और नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर बेड लगे हुए हैं, बिस्तर लगे हुए हैं। पर बेड का दो सौ रुपये चार्ज होता है। खाने पीने की बात करें तो यहाँ पर खाना पीना यात्रियों के लिए निःशुल्क होता है, कोई भी पैसा कोई भी चार्ज नहीं लगता है। पहलगाम में एक रात स्टे करने के बाद अब आप निकल जाइए अमरनाथ यात्रा के लिए। पहलगाम से Amarnathbaba के दर्शन के लिए आपको पैदल ही जाना होगा। यहाँ पर आए हुए सभी श्रद्धालु पहलगाम से Amarnathbaba के दर्शन के लिए पैदल ही यात्रा करते हैं। पहलगाम से अमरनाथ तक की पैदल यात्रा लगभग 40 से 45 किलोमीटर की होती है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इस साल 2024 में अमरनाथ की यात्रा 29 जून से लेकर 19 अगस्त तक चलेगी। तो दोस्तों देरी ना करें, फटाफट रजिस्ट्रेशन करवा लें और अपने साथ अपना हेल्थ सर्टिफिकेट भी ज़रूर ले जाइएगा, तभी आप यात्रा में शामिल हो पाएंगे। दोस्तों ये थी जम्मू से बाबा अमरनाथ दरबार तक की जानकारी। मात्र 560 रुपये के खर्चे में हम जम्मू से अमरनाथbaba के दरबार तक पहुँचे हैं। कहाँ पर आपका कितना खर्चा हुआ मैं आपको एक बार बता देता हूँ। जम्मू से बनिहाल तक का बस में चार सौ रुपये लगा। बनिहाल से अनंतनाग तक का ट्रेन में दस रुपये लगा। फिर अनंतनाग से कैब में पहलगाम तक का डेढ़ सौ रुपये। टोटल पाँच सौ साठ रुपये हमारा खर्चा हुआ है जम्मू से पहलगाम तक का। पहलगाम से Amarnathbaba के दरबार तक सभी यात्री पैदल ही जाते हैं। दोस्तों अब वीडियो को मैं ही समाप्त करूंगा। इस वीडियो में मैंने आपको सभी महत्वपूर्ण जानकारी दे दी है। अगर आपके मन में कोई सवाल है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने दो चार दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा। बाय बाय, अब मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। जय बाबा अमरनाथ की।